नमस्ते फ्रेंड्स मैं अब लोग के लिए और एक नवया वीडियो लेके आ गई आज मैं बनाऊंगी बेगुन भरता देखिए ए दिनार के टाइम रोटी के साथ खाएंगे बेगुन रोस्ट कर लिया ओवेन में रोस्ट कर लिया फिर उसके साथ ए कांदा मतलब अनियन ए रोसुन का कूची और सोर्षो का तेल नमक और हरा मिर्ज डालके मीक्स कर लेंगे इसको बेगुन भरता और रोटी आज खाएंगे इसके साथ ना थोड़ा धनिया पाता देने से और भी टेस्टी होता है मागर धनिया पाता घर में नहीं था तो इससे ही काम चलना पड़ेगा बेंगन भरता ना हम लोग को बहुत अच्छा लगता है बहुत टेस्टी होता है ना यह बॉयल करके भी बना सकती है मागर इतना टेस्ट नहीं आता है रोस्ट करने के बाद जो होता है भरता वो ज्यादा टेस्टी होता है